Welcome back दोस्तों, मैं हूं पवित्रा और आप देख रहे हैं द Sweet Botanist. तो देखिए दोस्तों, बटरफ्लाई कितनी प्यारी लग रही है, ये आज मेरे गार्डन में आ गई। तो मैं आपसे ये शेयर कर रही हूँ, बहुत खूबसूरत लग रही है ये बटरफ्लाई। तो आज का मेरा वीडियो दोस्तों marigold के ऊपर है। तो marigold हमें अपने गार्डन में ज़रूर ग्रो करने चाहिए, क्योंकि ये बटरफ्लाई, हनी बी सबको बहुत ही अट्रैक्ट करते हैं और पॉलिनेशन का भी काम करते हैं। तो मैं आपको एक टिप दूंगी कि देखिए दोस्तों, ये है जो है, ये जो दिवाली पे हम अपने घर में या पूजा के लिए जो भी मालाएं लेके आते हैं तो पूजा करने के लिए, तो उन्हीं मालाओं को सुखा के मैं इस तरह रख लेती हूँ। ये आप देख रहे हैं। और इस तरह आप सुखा के किसी भी पॉली बैग में बांध के रख दीजिए और आप जब भी ज़रूरत हो समय समय पे आप इनको marigold को ग्रो कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरह मैं ऐसा ही करती हूँ। ये मालाएं जो है मैं कभी भी फेंकती नहीं हूँ। आप चाहे तो आप कंपोस्ट में भी डाल सकते हैं, बट मैं इनको फेंकती नहीं हूँ, ऐसे ही मैं सुखा के रख लेती हूँ। और ये देखिए, इन्हीं मालाओं से ही मैंने ग्रो करे हैं ये marigold के प्लांट्स। और ना ही आपको नर्सरी जाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही आपको marigold के प्लांट्स ख़रीदने की। मैंने आज तक कभी भी marigold का कोई भी प्लांट नहीं ख़रीदा नर्सरी से दोस्तों। और वैसे भी मैं नर्सरी बहुत कम जाती हूँ, बहुत ही कम ज़रूरत भर के ही प्लांट ख़रीदती हूँ। मोस्टली मैं जो है सीड से ग्रो करना ही प्लांट्स पसंद करती हूँ और सीड कलेक्ट कलेक्ट करके भी रख लेती हूँ। हाँ, थोड़ी सी उसमें प्रॉब्लम तो होती है, बट मुझे अच्छा लगता है ऐसा करना। तो ये देखिए कितने तरह के इसमें अपने आप ही ये प्लांट्स जब मैंने ग्रो किए तो मुझे नहीं पता था। हाँ, हम जाफरी का तो हमें पता ही रहता है दोस्तों कि इसके जो है इसके फ्लावर्स अलग ही तरह के होते हैं, तो इनको हम पहचान अलग ही होती है। तो ये अलग रख लिए थे, अलग ग्रो होंगे ये जाफरी। और ये दूसरे वाले हैं, ये देखिए दोस्तों, इसका तो मुझे नहीं पता था। ये ये भी येलो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, ये खूबसूरत से छोटे-छोटे से फ्लावर्स और बहुत ही खूबसूरत marigold। देखिए कितनी सारी बर्ड्स आई हैं और कितने अच्छे लग रहे हैं ये। ये देखिए, ये भी अलग ही वैरायटी है और ये दूसरी येलो, ये अलग ही कलर है। तो बहुत सारे कलर में ये ग्रो हुए हैं इस बार। तो मैंने सोचा आपको ये मैं शेयर करूं। आप इसकी मिट्टी ऐसी बनाएं दोस्तों कि क्या कहते हैं, जैसे कि आप नॉर्मल मिट्टी लें और उसमें गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट जो है ज़रूर मिला लें, तब आप इनको प्लांट्स को लगाएं, बहुत अच्छी ब्लूमिंग होती है। और मैंने इसमें कुछ भी नहीं दिया है दोस्तों। हाँ, समय-समय पर कभी मैं सरसों की खली का फर्टिलाइज़र ज़रूर दे देती हूँ, बल्कि ऊपर टेरेस पे तो मैं बहुत ही कम मतलब जो है खल, सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र वगैरह या कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र कम ही दे पाती हूँ क्योंकि ऊपर छत पे बार बार आना पॉसिबल नहीं होता है दोस्तों। लेकिन एक काम ज़रूर किया है दोस्तों बंदरों ने, ये बंदर जो है इसकी बर्ड्स खा जाते हैं तो उससे ये पिंचिंग इनकी अपने आप ही हो गई है। और मतलब प्लांट्स को तोड़ भी जाते हैं दोस्तों, कई जगह से तोड़ भी दिया है तो और सारी ब्रांचेस निकल रही हैं इस तरह से। तो ये देखिए दूसरा ये मेरे टेरेस पे ही ऊपर पॉट में लगा हुआ है, ये भी दूसरा प्लांट्स है देखिए दोस्तों marigold का। तो इस तरह इसकी पिंचिंग भी हो गई है क्योंकि बंदर की देखिए कितनी सारी कलियाँ लग रही हैं इसमें। तो बस ये ही नॉर्मल केयर है marigold की और बहुत आप पिंचिंग करते रहेंगे दोस्तों तो बहुत अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। और ये देखिए नीचे मैंने ऊपर से लाके कुछ प्लांट्स जो है नीचे लगा दिए थे इस पॉट में। ये मेरी बालकनी में लगे हुए हैं दोस्तों। और ये देखिए बटरफ्लाई। और तो फिर मैंने ये इसमें लगा दिए और कुछ कटिंग से भी मैंने ग्रो कर दिए थे। तो कटिंग से भी marigold आसानी से ग्रो हो जाता है। तो इस तरह बस और कोई ज़्यादा केयर नहीं माँगता, बहुत ही आसानी से। सबसे अच्छी बात मुझे इसकी ये लगती है दोस्तों, क्योंकि इसके फ्लावर्स कई दिनों तक खिले रहते हैं और प्लांट्स की तरह नहीं है कि बहुत जल्दी जल्दी मतलब उनके फ्लावर्स एक ही दिन के लिए खिलते हैं, उसमें बहुत दिक्कत होती है। देखिए बंदरों ने कैसे इसकी बर्ड्स खा ली है, तो बंदर बहुत नुकसान कर जाते हैं, काफ़ी प्लांट्स ख़राब कर जाते हैं। देखिए ऊपर से फ्लावर ही पूरा तोड़ ले गए हैं। तो बंदर बहुत नुकसान करते हैं दोस्तों। तो इस तरह आप भी अपने गार्डन में मारी marigold लगा सकते हैं दोस्तों। बहुत ही अच्छा पॉलिनेशन के लिए बहुत ही अच्छा प्लांट्स है और हनी बी को अट्रैक्ट करता है और हमारे गार्डन की बहुत खूबसूरती भी बढ़ाता है। देखिए बहुत सारे प्लांट्स marigold के और बर्ड्स भी लग रही हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं। तो यही मेरे को आपसे शेयर करना था। कैसा लगा video आप ज़रूर बताएँ दोस्तों कमेंट करके। मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।